हेलो दोस्तों, आज बनाते हैं एक नई रेसिपी जिसका नाम है मेथी के नमक पारे। वीडियो में लास्ट तक बने रहें, फुल वॉच करना, लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। हेलो दोस्तों, मैं अर्जुन arjunkitchen में आपका स्वागत है। लेते हैं मेथी कम से कम 100 ग्राम, उसके बाद में दो मिर्च और चार पाँच कली लहसुन सिलबट्टे पर रख के अच्छी तरह से इसे पीसते हैं, एक पेस्ट तैयार करते हैं। उसके बाद एक प्लेट लेते हैं, प्लेट में डालते हैं एक कप आटा। आटा डालने के बाद डालते हैं एक कप बेसन और डालते हैं एक कप सूजी। सूजी डालने के बाद इसमें थोड़ा सा डालते हैं चावल का आटा। चावल का आटा डालने के बाद इसमें डालते हैं थोड़ा सा अजवाइन। अजवाइन डालने के बाद इसमें डालते हैं नमक। नमक डालने के बाद इसमें दो स्पून लगभग तेल डालेंगे। तेल डालने के बाद में इसको अच्छी तरह से मेल्ट करेंगे, मतलब पूरी तरह से मिलाएंगे चम्मच की सहायता से। मेल्ट करने के बाद में इसको हाथ से इस मुट्ठी बंद करेंगे, पूरी तरह से आटा और तेल मिक्स हो जाएगा। उसके बाद में इसमें डालते हैं पेस्ट जो मैंने पीसा था सिलबट्टे पर। देख सकते हैं मेरा एक डो बनके तैयार हो चुका है। इसको थोड़ी देर के लिए ढक देंगे। उसके बाद थोड़ी देर बाद इसको निकालते हैं। पीड़न, पीढ़ा की सहायता से इसको अच्छी तरह से गूँथते हैं। गूँथने के बाद इसमें तीन चार, तीन लोई कर लेंगे। लोई करने के बाद में इसको बेलन की सहायता से अच्छी तरह से बेलेंगे, एक पराठा बनाएंगे, एक अच्छा सा पराठा बनाएंगे। इतना बड़ा होगा कि पूरे पीढ़े पे आ जाए पराठा। और बेलेंगे बेलन की सहायता से अच्छा सा है, एकदम पतला सा, एकदम कागज़ की परत से थोड़ा मोटा होना चाहिए, ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपस में टूट जाएगा। उसके बाद लेते हैं कांटे वाला चम्मच लेते हैं, चम्मच की सहायता से पूरे पराठे में छेद कर देंगे एक साइड से चारों तरफ। जब पराठे में पूरी तरह से छेद हो जाएगा, इसका रीज़न ये है कि मठरी पूरी तरह से फूले ना, इसमें बबल्स ना निकलें। जो नमक पारा होते हैं उसमें बबल्स निकल जाते हैं, इसका ये अर्थ है। उसका लेते हैं पिज्ज़ा कटर, पिज्ज़ा कटर से इसको चारों तरफ से लंबी लंबी काट लेंगे, लंबी काटेंगे। उसके बाद में चौकोर काट देंगे, बीच से काट देंगे। उसके बाद में दूसरी तरफ काटेंगे लंबे लंबे, जिस तरफ किए थे उसके दूसरी पलट के दूसरी तरफ काट लेंगे। अच्छी तरह से नमक पारे बनाना इसे, इस रेसिपी का। उसके बाद साइड से निकाल लेंगे, आराम से निकाल लेंगे।
उसके बाद में करेंगे क्या, इसे एक प्लेट में सर्व कर लेंगे। एकदम हरे हरी मेथी के पराठे बनके, मेथी के नमक पारे बनके तैयार हो चुके हैं। उसके बाद करना क्या है, चढ़ाना है एक कढ़ाई। कढ़ाई चढ़ाने के बाद इसमें इसको फ्राई करना है। एकदम लाइट फ्राई करना है, हल्का फ्राई नहीं करना है। पूरी कढ़ाई में सर्व कर दिए हैं नमक पारे। तो लगभग नमक पारे पूरी तरह से पक चुके हैं। उसके बाद लेते हैं बड़ी सी छन्नी। छन्नी से इसे तेल को छान कर इसे निकाल लेंगे। नमक पारे पूरी तरह से नमक पारे बन के तैयार हो चुके हैं। उसके बाद में इसे करते हैं एक प्लेट में सर्व। उसके बाद में थोड़ी देर ठंडा करने के लिए फैला देंगे पूरी प्लेट भर में कि जल्दी से ठंडा हो जाए। देख सकते हैं मेरे नमक पारे मेथी के बन के तैयार हो चुके हैं, एकदम क्रिस्पी कुरकुरे। आप इसे चाय से, चाय के साथ से और ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं। बीच में करते हैं दही सर्व, दही से भी खा सकते हैं और चाय के साथ भी ले सकते हैं मज़ा। ऐसी वीडियो पाने के लिए arjunkitchen को सब्सक्राइब कीजिए।